ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठा थैका अंतरात्मा की आवाज तो एक ही दैक किरंप मा्यजब नहीं हैं बिजएपी मतलब नहीं को आगे बढ़ कर लेंना विस चुल्णाव का मिरा पर महानीं जssenertी का सवर्चन करना चाहिए और आगे बढ़िक्रिव्टिविट्य प्रन का दकाना सब्सक्राइश सब्सक्राइब करें देश का मान बढ़ाया सम्मान बढ़ाया दस वर्स तक प्रधानमंत्री रहे आर्चिंग नीतियों आन देश को मजबूती मिली ऐसा व्यक्तित तो पारिटी बाजी से उपर उठकर उनको भी अच्छा पॉजेटिव अपना अमन दिखाना थे इस पर बार इस पर डिसकस करें अब यह राजे सबाम जीत लेंगे और आगे भी लोगसवागी 25 की 25 भी जीत लेंगे वक्त बदलता रहता है कि तुल्सी नर्का क्या बड़ार समय बड़ा बलवान और काबा लूटी गोप्यार वही अर्जुन बईवान जब अर्जुन का वक्त कम यह शंता है और मैं चुनाव लड़ा था मेरे पुराने आप ऐस की संथाने रात्री है और वा अज़े जब प्रत्युआ जया यह आहे तो उसके बाद सेखावात नातावत खंगारों राजावत यह हम सारे के सारे अलग-अलग यह 12-13 भाई दिखर गए अलग-अलग कोई सेखावाट इम चला गया पर उदर चला गया यह सब उसकी संताने हैं उसके पहले उसके बाद जब यह संताने आए तो दुले राए आए वहां से नरवर से MP से और यहां आके जम्वारामगर लिया पहले और बाद में यह सीम्वाट भूतला और यहां से शुरुआ तो हम सेखावत राजावत हैं और यह हम उसकी संताने कचावत जितने भी हैं पूरी दुनिया जहां भी रहता है केourt canonical के बारे में गढे। इसलिए इस बात में सोचना मैं खुद राजा राम की संतान हूँ, बाकी सारे लोग हमारा परिवार सब राम की संतान है, आज आपने पूचा तब नहीं, आप मेरे पुराने पेश पे जाओगे तो आप देख लोगे, और ये जो केसरिया जिसको लेकर राजनी तोरी, केसरिय कोई किसी एक की निसानी नहीं है, ये धर्म की निसानी है, वीर्ता और सोर्य का प्रतीक है, धर्म और संस्कृति का प्रतीक है, इसलिए तिरंगे में सब से उपर केसरिया, सफेद और अरा, तीनों मिलकर बीच में चक्र दिया गया, कि ये हिंदुस्तान की पैच्छान है, इसलिए इसमें तो को जती शोक्ति नहीं है कि हम उसकी संताने हैं और राजा-राम के वंसर तो सब जगे मिलेंगे जब सुप्रीम कोट ने सवाल किया तो ऐसे तो हम खाचरियावास ठिकाने में आपको पूरे पूरे निकाल कर देंगे हमारे गड़ में मिल जाएंगे आपको कि नित्रेत में पहले हमने चुनाव जीता प्रदानमंत्री मनमोन सिंख जी एक 10 वर्ष तक पूरी नीत्या बनी ये नरेग वागे रा सब योजना इन तबाई सोनिया गांदी जी का प्रधान मंत्री बनना भारत की जनता की आवाज को मजबूत करेगा, कॉंग्रेस के नेताओं की आवाज को मजबूत करेगा, कॉंग्रेस के नेताओं की आवाज को मजबूत करेगा, सोनिया जी अद्धिश बन गई न, अब आप देखिए, कॉंग्रेस पाल्टी की जो भाव झाल झाल